दिल्ली-देहरादून एक्सप्रेसवे Delhi Dehradun economic corridor के नाम से भी जाना जा रहा है इसके बारे में जानकारी एवं लाभ। नोट ध्यान से सुने। पीएम मोदी ने देहरादून में अठारह हजार करोड़ रुपए की कुल ग्यारह विकास परियोजनाओं की आधारशिला रखी थी, जिसमें से ग्यारह परियोजनाओं में से एक दिल्ली देहरादून आर्थिक गलियारा Delhi Dehradun economic corridor शामिल है, जिसे लगभग आठ हज़ार तीन सौ करोड़ रुपए की लागत से बनाया जाएगा। एनएचएआई द्वारा दो सौ दस किलोमीटर दिल्ली सहारनपुर देहरादून एक्सप्रेसवे परियोजना एक स्वीकृत एक्सेस नियंत्रित राजमार्ग है, जो दिल्ली में अक्षरधाम को उत्तराखंड में देहरादून से जोड़ता है। ब्राउनफील्ड और ग्रीनफील्ड परियोजना के इस मिश्रण को भारतमाला परियोजना के दिल्ली आर्थिक गलियारे के तहत दो हज़ार बीस में निर्माण के लिए मंजूरी दी गई थी। नितिन गडकरी ने छब्बीस फरवरी दो हज़ार इक्कीस को इसकी आधारशिला रखी और भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने चार दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को फिर से इसकी आधारशिला रखी। यह बारह लेन का चरण एक में बनेगा और छह लेन चरण दो, तीन और चार में बनेगा। इसकी पूरा करने की समय सीमा दो हज़ार चौबीस तक है। दिल्ली देहरादून आर्थिक गलियारे से हलगोआ, सहारनपुर से भद्राबाद, हरिद्वार को जोड़ने वाली ग्रीनफील्ड संरेखण परियोजना का निर्माण दो हज़ार करोड़ रुपए से अधिक की लागत से किया जाएगा। रुड़की और हरिद्वार से जोड़ने के लिए एक नया पचास दशमलव सात किलोमीटर स्पर प्रस्तावित किया गया है। यह बागपत ईपीई सहारनपुर खंड पर किमी एक सौ आठ से शुरू होकर प्रस्तावित हरिद्वार रिंग रोड पर समाप्त होगा। इसके अलावा उत्तर प्रदेश और हरियाणा को जोड़ने के लिए एक सौ दस किलोमीटर शामली अंबाला एक्सप्रेसवे की योजना बनाई गई है। दिल्ली-देहरादून एक्सप्रेसवे करीब करीब टोलिंग के साथ चार चरणों खंडों में विकसित किया जाएगा, जिसमें हर पच्चीस किलोमीटर पर वेसाइड सुविधाएं होंगी। इसमें जानवरों की निर्बाध आवाजाही को सक्षम करने के लिए एलिवेटेड रोड टनल और बारह kilometre elevated wild life corridor की सुविधा होगी। दिल्ली देहरादून आर्थिक गलियारा एशिया और भारत का पहला ऊंचा वन्यजीव गलियारा है। दिल्ली देहरादून आर्थिक गलियारे में पाँच सौ मीटर के अंतराल पर वर्षा जल संचयन और चार सौ से अधिक जल पुनर्भरण बिंदुओं की व्यवस्था होगी। दो हज़ार चौबीस में तैयार होने पर एक्सप्रेसवे दिल्ली और देहरादून के बीच की दूरी को दो सौ पैंतीस किलोमीटर से दो सौ दस किलोमीटर कम हो जाएगी और यात्रा के समय को करीब सात घंटे से घटाकर दो दशमलव पाँच ढाई घंटे हो जाएगी, क्योंकि वाहनों को राजमार्ग पर सौ किलोमीटर प्रति घंटे तक की गति से चलने की अनुमति होगी। इस खंड में दो दशमलव तीन दो दो किलोमीटर जुड़वां सुरंग और शून्य दशमलव तीन किलोमीटर पहुंच, चार दशमलव आठ दो किलोमीटर चार लेन एलिवेटेड फ्लाईओवर, हाथियों और अन्य वन्यजीवों के लिए छह मीटर ऊर्ध्वाधर निकासी, दो दशमलव एक दो किलोमीटर पहाड़ी खंड और तीन सौ चालीस मीटर सिंगल ट्यूब सुरंग शामिल होंगे।
आपको ऐसे ही किसी गवर्नमेंट प्रोजेक्ट के बारे में जानने हैं तो हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। वीडियो को शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।